वेस्ट इंडीज के खिलाफ गुहाटी वंडे में टीम इंडिया के हिट मैन रोहिश शर्मा ने अपने वंडे करियर का बीसवाशा तक जड़ा रोहित ने 117 गेंदो में नाबाद रहते हुए 152 रन बनाए रोहित ने अपनी पारी में 15 चोके और 8 चक्के भी लगाए थे इसी के साथ ही रोहिश शर्मा ने भारत की तरफ से सरवादिक चार बार एक वंडे पारी में 8 या उससे ज्यादा चक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया रोहित के बाद टीम इंडिया के पूर्फ कप्तान महिंदर सिंग ढोनी और योसिफ पठान का नमबर आता है जुन्होंने दो बार वंडे पारी में 8 या उससे ज्यादा चक्के लगाने का कारनामा किया है एक वंडे पारी में 6 या उससे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड पाकिस्तान के पूर्फ कप्तान और आल राउंडर शाहिद अफ्रीदी के नाम है अफ्रीदी ने 13 बार यह कारनामा किया है अफ्रीदी के बाद दूसरे नंबर पर क्रिस गेल और तीसरे नंबर पर रोहिश शर्मा का नाम आता है